नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. Daily news बात करेंगे rewari की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको बड़ी खबर बता देता हूँ, rewari में काफ़ी जगह पानी भरा। आप सभी को बताया कि rewari के अंदर कल बारिश आई, हालांकि बारिश कुछ देर तक आई, ज़्यादा देर बारिश नहीं आई, लेकिन फिर भी rewari का इतना बुरा हाल हो गया कि बाज़ारों में बात करूं तो पानी काफ़ी मात्रा में भर गया। और अगर हम नॉर्मल कई जैसे कॉलोनी है rewari के अंदर, उनमें भी अगर हमने जाके देखा तो काफ़ी जगह पानी भरा हुआ था, मतलब पानी निकलने की व्यवस्था ठीक ढंग से नहीं की गई थी, इसके कारण पानी भरा हुआ था। तो देखिए, बारिश इतनी कोई खास नहीं आई थी, हालांकि तेज आई थी लेकिन कुछ देर के लिए आई, फिर भी पानी की जो हम कह सकते हैं मात्रा काफ़ी ज़्यादा थी, पानी काफ़ी भर गया था। इसके बाद दूसरी बड़ी खबर आपको बता देता हूँ, सड़क हादसे में एक की मौत, दूसरा घायल। rewari के भूडला के निकट बाइक को एक पिकअप गाड़ी ने टक्कर मार दी, जिससे बाइक सवार एक युवक की मौत हो गई, जबकि दूसरा गंभीर रूप से घायल हो गया। भूडला निवासी एक व्यक्ति, दो व्यक्ति थे जो कि रात को अपने घर जा रहे थे। गांव के जब वो पास पहुंचे तो एक पिकअप ने उन दोनों को टक्कर मार दी। इस हादसे में दोनों गंभीर रूप से पहले घायल हो गए थे। इसका एक की मौत हो गई और दूसरा भी गंभीर रूप से घायल है। इसके बाद तीसरी बड़ी खबर, igu में msc की प्रवेश परीक्षा कल। देखिए, आप सभी को बता देता हूँ, इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी के अंदर msc की जो प्रवेश परीक्षा थी वो आज की थी, लेकिन अब इसे कल की कर दिया गया है। ए, आपको बता दिया, देखिए सत्र 2022-23 में जो msc computer science के दाखिले के लिए होने वाली परीक्षा परीक्षा 23 August की जगह अब 24 August को कर दी गई है। परीक्षा का समय 3 से 4:30 तक रहेगा। आप लोग भी अपनी यूनिवर्सिटी से आप कंफर्म कर सकते हैं इस बात का, या फिर आप सभी को पता भी चला होगा। लेकिन देखिए, सबसे बड़ी खबर चौथे नंबर की आज की, rewari के लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी आई। और मुझे ऐसा लगता है कि rewari क्या पूरा हरियाणा इस चीज़ की न्यूज़ को सुनने के लिए तरस रहा था। बिल्कुल आपको बताता हूँ कि न्यूज़ क्या है। न्यूज़ ये है कि 2 साल से लगभग इंतजार कर विद्यार्थियों के लिए एक अच्छी खबर सरकार ने लेके आई है। अच्छी खबर क्या है? अच्छी खबर है कि CET common entrance exam अब हरियाणा सरकार कंडक्ट कराएगी। आपको बता देता हूँ, और इसकी कंफर्म भी लगभग हो चुका है कि नवंबर महीने में हरियाणा चयन की जो ग्रुप डी के पदों के लिए भरने वाले कॉमन, हम कह सकते हैं एलिजिबिलिटी टेस्ट, देखिए एलिजिबिलिटी टेस्ट के जो नकल रहित बनाने की तैयारी अभी से ही शुरू कर दी है। हालांकि ये कहा गया है कि ग्रुप सी के लिए ये परीक्षा अभी हो रही है। इस टेस्ट की तैयारियों को लेकर जो डीसी अशोक गर्ग, अशोक कुमार गर्ग, उन्होंने एचएसएससी के मेंबर विजय कुमार के साथ सोमवार को समीक्षा बैठक की, जिसमें विभिन्न विभागों के अधिकारियों ने हिस्सा लिया।
इसमें ये बताया गया है कि लगभग एक केंद्र बन रहे हैं और पचास हजार बच्चे इस पे परीक्षा देंगे। हेराफेरी रोकने के लिए एचएसएससी बिल्कुल तैयार है। तो मतलब इस चीज़ को हम एक तरीके से कंफर्म हम मान लें कि पाँच और छः नवंबर को जो डेट दी हुई है इसी में एग्ज़ाम सीईटी का होगा। तो जो भी बच्चा तैयारी कर रहा था फिर से जुट जाए और नवंबर में जो परीक्षा होगी तो इसके लिए जल्द से जल्द तैयारी करना शुरू कर दे और इतना अच्छा करे कि इस एग्ज़ाम को क्लियर कर दे। देखिए आपको बताता हूँ, पहले ये कहा जा रहा है कि ग्रुप सी ग्रुप सी के अंदर जितनी भी पोस्टें आती है वो भरी जाएगी इस पेपर से। Rewari की जितनी बड़ी खबरें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद।